तो आज हम हिंदी में चोथा पार पड़ेंगे दीवानों की हस्ती हम बात कर लेते हैं पहले कुछ सब्दार्तों की बारे में तो दीवाने कहते हैं मस्ती भरा जीवन जीने वाले विक्ति को या शुतन्तिता सेनानी को हस्ती का मतलब होता है सामर्थ है मस्ती का मतलब होता है खुशी आलम का मतलब होता है संसार दूल उडाना यानि खुशी मनाना उल्लास का मतलब होता है खुशियां जिक का मतलब बच्चे होता है संसार और छक्कर का मतलब होता है जी भर करके बिक्मंगे यानि बीक मांगने व निशानी और उर का मतलब हर्दय है ऐसा फल्दा का मतलब होता है नाकाम्याबी आबाद यानि प्रसंदता पूर्वक जीवन के चलाने वाला होता है उसको स्वयम्यन अपने आपको और बंदन यानि बेडिया इस पार्ट में स्वत्मित्रा सेनानियों को यहां दीवाना का गया है और बगवती चरण वर्मा जी ने बगवती चरण यह शयाब मतलिगना बगवती चरण वर्मा इतना ही होता है तो हम पार्ट शुरू करते हैं यह पार्ट वसंत भाग तीन से लिया गया है इसमें कविता के रूप में वर्मा जी ने लिखा है हम दीवानों की क्या हस्ती है आज यहां कल वहां चले मस्ती का आलम साथ चला हम धूल उड़ाते जहां चले आए बनकर उल्लास अभी आंसू बनकर बेच चले अभी सब कहते ही रहे गए अरे तुम केसे आए कहां चले इस पार्ट में दीवानों की हस्ती जो कविता है उसमें यह कविता ने बताया है कि भारत की स्वतनता के लिए बलिदान होने की मस्ती में डूबे स्वतनता आंदोलन के सेनानियों की मनुदसा का विणन करते हुए वर्मा जी लिखते हैं कि कभी भी स्वतनता सेनानी एक इस्तान पर टिकर नहीं वहते वो लोगों में नया जोस उल्लास यह भरते रहते हैं कभी कहता है आजादी के लिए अपना सब कुछ लुटा देने वाले वीरों का मन जोसे बरावा है इसके लिए देश की गरीमा हमेशना सर्वों पर होती है उनके आगे उन्हें अपना कोई यानि कोई हस्ती नहीं दिख है आजादी के दिवान हैं जहां मन हुआ वहाई चले लोगों में उल्लास पेदा करने के उदेशे से सारे देश में घूमते हुए चले जिस दिशा में वो अपना कदम बढ़ाते हैं उसी दिशा में जोस और उल्लास का वातावरन पेदा कर देते हैं कभी के अनुसार यह लोगों के लिए हर्स और उनलास लाते हैं और जब वे वहाँ से जाते हैं तो उनके बंदू बांड़ों की आँखों में सनेह के आंसू उमड़ परते हैं और वो उनसे कहने लगते हैं कि अभी अभी तो आए तो इतनी जल्दी कहां चले तुम यहां कुछ दिन और रुकते तो हमारे अंदर एक नया जोस बरता किस और चले यह मत पूछो चलना है बस इसलिए चले जग में उसका कुछ लिए चले जग को कुछ अपना दिये चले दो बात कही दो बात सुने कुछ हसे और फिर कुछ रोए छकर दुख सुख दुनिया की घूंटों को हमें एक बाव म में कभी कहता है कि दिवानों के लिए सुक और दुख समान रूप से दिवा ने कहते हैं उनका आने जाने का कोई ठीकाना नहीं है और ने कोई उनके ठीकाने के बारे में पूछे उनका कोई निश्चित इस्तान नहीं होता है उनने बस अपने स्वतनता रूपी लक्ष तक पहुशना है इसलिए चले गए वे कहते हैं कि संसार में उनकी कुछ यादे हैं वो यादे लेकर आये हैं और कुछ बावनाएं लेकर के आगे बढ़ चले हैं वे अपने दिश्व है तो उनको भी सुक है उनको दुख है तो उनको भी दुख है इस परकार जीवन का अनंद लेते वे चले हम बिकमंगों की दुनिया में स्वचंद लुटा कर प्यार चले हम एक निशानी उरपर है ले सफलता का भार चले अब अपना और पराया क्या आबाद रहे रुकने वाले हम स्वयम बंदेते और स्वयम हम अपने बंदन तोड़ चले इस पक्तियों में दुनिया की स्वार्थी प्रवर्ति और दीवानों के सरवश्व समर्पन की प्रवर्ति की और संकेत किया गया है दीवानों के लिए बलिदान सब कुछ है देश के लिए कुछ कि देश के लिए सदा सब कुछ और कुछ कुछ यह सब कुछ दीवाने चाहते हैं देश के लिए कुछ भी देने की बात सोचने चाहिए दीवानों ने सची बात यह कहीं कि हम इस देश की खाते हैं इस देश में खैलते हैं पढ़ें पढ़ें लिखें और अपना जीवन इस द तंतर नहीं बखारता तो वो लोग विष्क मगोंके संवान है जिनने इस देष से सच्चा प्यार नहीं दिखा is आपने देश सच्चा प्यार नहीं के देश यह जि seems देश दिवानने कहीं भिष्क मंगे के संवाण निश्वार्थ भाव से इदि देश से प्रेम नहीं करते हैं अपने कर्टवियों का निर्वन अच्छे तरह करेसे नहीं करते हैं तो वो एक तरह से टिक मंग है इन देश के दिवानों को इस बास का बड़ा पस्तावा होता है कि निरंतर प्रियास करने के बाद में भी वो इस देश को आजादी नहीं दिला पाएं उनका कहना है कि वो जल्दी ही चले गए अपनी हसबलता के इस बोज को अरदय में धारन किये वे अपनी करतेवियं को दिबाते जा रहे हैं देश बक्ति की भावना जिनके मन में होती है वे वीर कभी भी किसी भी प्रकार से ने तो कोई बेदवाव करते हैं ने देश की संपति को नुक्सान पहुंचाते हैं उनके लिए ने कोई अपना है ने कोई परहा है जिस देशवाशी के अंदर देश बक्ति की भावना होती है वो वीर कभी भी किसी के साथ कोई बेदवाव नहीं करता है उनके लिए ने कोई अपना है और ने कोई परहा है वे यही चाहते हैं कि वे रहे ने रहे लेकिन देश की संप्रभूता हमेसा रहे देश हमेसा आन बान और सान में रहे उन्होंने काया कि अपने जीवन के लक्ष को स्वेम हम निश्शित करें और जितने भी बंदन हैं उनको तोड़ करके हमारी लक्ष को प्राप्त करें हम जितने भी रिष्टे नाते हैं उनको देश से आगे नहीं रखें यहनि देश हमारे लिए सर्वोप्रिय है उसके बाद अमारे रिष्टे नाते धार्म सब कुछ बाद की बात है कभी कह रहा है कि दिवानों को अपनी हस्ती मालूम है देश के लें जीना है और देश के लिए उसकी काम ना करने जाएं और इसके आज हम आपको तीन प्रषम दे रहे हैं पहला प्रशन है स्वतंत्रा के दिवाने एक किस्तानिकर क्यों बैठते इसके उत्तर हम बताएंगे आपको दूसरा प्रसन है कभी के अनुसार देश की स्वत्मत्रा के लिए दिवाने अपनी हस्ती को तुछे क्यों मानते हैं और तीसरा प्रसन है आगे की और बढ़ने पर उनके बंदू बांदव दिवानों से क्या कहते हैं तो पहले का उ पर लिखेज़े स्वतंत्रा के दीवानों के लिए बलीदानी वीरों के लिए किसी एक स्थान से उनका मोहन नहीं होता है उनको तो बस देश को स्वतंतर कराने की धुन लगी रहती है इसलिए युद्धान पर टिक करके नहीं बैढ़ते फिर दूसरा प्रशन है कभी के अन क HEY मात्र भूम्मी को सवतंतर कराने के दीवा ने देश्बक्त अपने जीवन से silver आपको पुक्स नहीं मालते हैं इस जीवन को महत्री नहीं देते हैं श्रप किस को दआते हैं इस देश को देते हैं इस देस के आजादी को देते हैं आगे के प्रशन आगे की और बढ़नेपर उनके बंदू बढंदृ दिवानों से कहते हैं आगे की और बढ़ने Pर उनके बंदू बांदौ धिवानों पुने लेकर के आएंगे तब तक के लिए नमस्कार